नमस्कार दोस्तों, मैं मनसा राम राम आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel SM STUDY GURU पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे लेखपाल भर्ती परीक्षा से संबंधित एक बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है। एसटीएफ ने रिपोर्ट को सौंप दिया है अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को, और परीक्षा रद्द होने के कितने परसेंट चांस बन रहे हैं, और अगर परीक्षा रद्द नहीं हुई तो जो न्यूज़ निकल के आ रही है उसको अगर देखा जाए तो अब कट ऑफ जो है क्या देखने को मिल सकती है, इसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और रिजल्ट का क्या जो है प्रारूप है, क्या जो है आयोग चाहता है, सब कुछ यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है तभी हर एक बात आप समझ पाएंगे। वीडियो को अधूरा बिल्कुल ना छोड़ा करिए, कंप्लीट देखा करिए, भले जो है आप स्पीड बढ़ा करके देखें, लेकिन कंप्लीट जानकारी जब पाएंगे तभी आप जो है संतुष्ट हो पाएंगे। यहाँ पे एक न्यूज़पेपर है, यहाँ पे आप देख सकते हैं जागरण न्यूज़पेपर में जो है ये खबर निकल चुकी है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये न्यूज़ हो सकता है आपने पहले भी देखी हो, लेकिन हम यहाँ पे जो चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं, आपकी क्या राय है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा लास्ट में मुझे कि जो है आप क्या चाहते हैं कि परीक्षा रद्द होनी चाहिए या फिर नहीं रद्द होनी चाहिए। क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है लेखपाल भर्ती परीक्षा में बैठे पंद्रह हजार संदिग्ध अभ्यर्थी। जी हाँ, ये न्यूज़पेपर में लिखी गई खबर एसटीएफ के द्वारा जो है सौंपी गई रिपोर्ट में जो है ये बताया गया है। यहाँ पे पूरी न्यूज़ हम पढ़ के आपको सुना देते हैं। प्रतियोगी परीक्षा में पेपर लीक की घटनाएं लगातार सामने आ रही हैं। हाल में ही उत्तराखंड एसएससी उत्तराखंड एसएससी 2021 परीक्षा का पेपर लीक होने का प्रकरण उजागर हुआ। एसटीएफ ने इसका राजफाश कर आरोपितों को गिरफ्तार किया। इससे पहले लेखपाल भर्ती परीक्षा मुख्य परीक्षा में प्रदेश भर से सॉल्वर गैंग के 21 लोग गिरफ्तार किए गए। अब एसटीएफ को पड़ताल में चौंकाने वाले तथ्य सामने आए हैं। बताया जा रहा है कि लेखपाल भर्ती परीक्षा में करीब पंद्रह हजार, जी हाँ, यहाँ पे बहुत बड़ा आंकड़ा निकल के आ रहा है, पंद्रह हजार संदिग्ध अभ्यर्थी शामिल हुए थे। इस तथ्य के, के सामने आने के बाद लेखपाल भर्ती परीक्षा का पेपर लीक होने का शक जो है गहरा गया है। एसटीएफ ने यूपी अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को पूरे प्रकरण की रिपोर्ट भेज दी है। जी हाँ, यहाँ पे जैसा कि अब वीडियो परीक्षा में हुआ था, पिछली बार 2018 वाला वीडियो परीक्षा जो हुआ था उसमें भी जो है एसटीएफ ने रिपोर्ट जो है अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को सौंपी थी, तभी जो है मामला कोर्ट में गया था और वहां पे जो है भर्ती परीक्षा रद्द कर दी गई। तो उसी क्रम में यहाँ पे एसटीएफ ने यूपी अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यानी UPSSSC को पूरे प्रकरण की जो है रिपोर्ट को भेज दिया है। प्रश्न पत्रों के क्रम के साथ संदिग्ध छात्रों की भूमिका पर सवाल उठाए गए हैं। एसटीएफ की ओर से उन छात्रों का ब्यौरा भी आयोग से मांगा गया है। जांच में कुछ खास सेट के प्रश्न पत्र संदिग्ध अभ्यर्थियों को उपलब्ध कराए जाने का शक यहां पे आप देख सकते हैं। क्रम संख्या, क्रम संख्या सेट के साथ आयोग की रिपोर्ट दी गई है कि वह ऐसे अभ्यर्थियों को चिन्हित करने में मदद करे। हालांकि आयोग की ओर से इस दिशा में कोई ठोस कार्रवाई नहीं की गई है। हर बार की तरह जो है आयोग यानी कि UPSSSC का लूपहोल भी सामने देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं आयोग के द्वारा कोई ठोस जो है कार्रवाई करने की बात नहीं कही गई है।
नेक्स्ट यहाँ पे लिखा गया है कि ऐसे पकड़ा गया है गिरोह। देख सकते हैं यहाँ पे 31 जुलाई को लेखपाल भर्ती मुख्य परीक्षा हुई थी, इसमें दो लाख से ज़्यादा अभ्यर्थी ने भाग लिया था। ये सब कुछ आप जो है देख सकते हैं। 501 परीक्षा केंद्रों पर ये परीक्षा सुबह 10 बजे से 12 बजे तक हुई थी। परीक्षा संपन्न होने के बाद यहाँ पे एसटीएफ को परीक्षा में सॉल्वर गिरोह के शामिल होने की जानकारी मिल गई। इसके बाद प्रयागराज, लखनऊ, मुरादाबाद, वाराणसी, कानपुर नगर, बरेली, बलिया और गोंडा से गिरोह में शामिल 21 लोगों को गिरफ्तार किया गया। गिरोह का मुख्य आरोपित विजयकांत पटेल लेखपाल परीक्षा से सॉल्वर बिठाने के लिए दस दस लाख रुपए जो है लिया था। ये न्यूज़ जो है निकल के आई है और यहाँ पे परीक्षा रद्द होने के कितने परसेंट चांस है देखिए, अगर एसटीएफ ने रिपोर्ट को भेजा है जैसा कि यहाँ पे लिखा गया है और पंद्रह हज़ार ये संख्या है अब जो है संदिग्ध अभ्यर्थियों की, तो पंद्रह हज़ार का जो है छटनी करना या फिर उनको फाइंड आउट करना ये पॉसिबल नहीं होगा। तो इस जो है उसमें कुछ भी हो सकता है, यानी परीक्षा अगर रद्द के जो है अब चांसेस की बात की करें तो यहाँ पे फोर्टी टू सिक्सटी, फोर्टी और सिक्सटी परसेंट का जो है आंकड़ा यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। चालीस परसेंट चांसेस बन सकते हैं कि परीक्षा को जो है रद्द किया जाए और साठ परसेंट हो सकता है कि यहाँ पे इनकी जांच की जाए। जैसा कि एसटीएफ ने 21 लोगों को पकड़ा है, वहां पे उनसे जो तथ्य निकल के आए उसके अनुसार जो है आगे की, जैसे कि यूपीएसआई में हुआ था कि जब लोग फिजिकल देने गए तो वहां पे जो है उनका पूछ जांच जो है जारी किया गया, तो ऐसा भी हो सकता है। बाकी यहाँ पे जो भी न्यूज़ होगी लेखपाल से संबंधित आपको हम लगातार जो है दे रहे हैं और सब कुछ यहाँ पे अगर कट ऑफ की बात करें तो कट ऑफ यहाँ पे आप कुछ भी हो सकती है। देखिए अगर इतना बड़ा आंकड़ा सामने निकल के आ रहा है तो कट ऑफ के बारे में कहना बिल्कुल भी यहाँ पे पॉसिबल नहीं होगा। बाकी आगे की जो भी न्यूज़ होगी हम आपको जो है प्रोवाइड करवाते रहेंगे। आप चैनल के साथ जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दिया करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you so much.